नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल neetesh pandey में।
नमस्कार साथियों, मैं romesh sir आपके अपने YouTube channel neetesh pandey में आप सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज आपको इंग्लिश की मैराथन क्लास दी गई है। जैसा कि आप सभी ने पिछली जितनी भी मैराथन क्लास हैं उन सभी से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिले हैं। इस क्लास से भी 15 से 20 नंबर आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसीलिए आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, लाइक करिए और सब्सक्राइब जरूर करिए। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर जाकर के neetesh pandey स्टडी नाम से सर्च करिएगा, वहां आपको मिल जाएगी। नहीं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जाती है, वहां से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम या त्रुटि नजर आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने हर एक क्लास में बताया है कि आपको जो इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं वे आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्हीं पर पूरा पेपर आपका निर्भर करता है। क्या इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं, फिर से मैं रिपीट किए दे रहा हूं कि जितने भी प्रश्न दिए जा रहे हैं वह सभी अनिवार्य रूप से करना है। जो वेरी शॉर्ट होंगे वे 25 वर्ड्स में और जो शॉर्ट क्वेश्चन होंगे वो आपको 75 वर्ड्स में करने ही रहेंगे। और बात करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की, तो इसमें से केवल जो सही आंसर आप चूज करेंगे उसे ही नोट डाउन करना है। क्लियर? तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following words is adjective. इसमें से कौन सा वर्ड है जो एडजेक्टिव के रूप में है? पहला विकल्प क्या है, चूज, चूजर, चूजी, चूजली। चार विकल्प दिए रहेंगे, इसमें से आपको राइट वाला ही लिखना है, तो choosy is the right answer. Clear? यही आप केवल नोट डाउन करेंगे और कुछ आप नोट डाउन नहीं करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट क्या है, bilingual method is invented by. Bilingual method की खोज किसने की? तो पहला विकल्प क्या है, professor C J Dodson, doctor West, P Gurrey, Thomson and Watt. तो इसका सही आंसर क्या है, professor C J Dodson. Professor C J Dodson ने बाइलिंगुअल मेथड की खोज की। ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाइलिंगुअल मेथड आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। हर एक क्वेश्चन, इससे एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर रखा है। क्लियर? दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, in which method in mother tongue used during the early stages to explain the meaning of new words, phrases, idioms, sentence, etc. कौन सा ऐसा मेथड है जो मदर टंग कब यूज की जाती है? अर्ली स्टेज में एक्सप्लेन करने के लिए किसका अर्थ निकालने के लिए? Meaning of new words, phrases और इडियम सेंटेंस। इसके कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसा कौन सा मेथड है जो मदर टंग का यूज करके अर्ली स्टेज में न्यू वर्ड्स, फ्रेजेस और इडियम का अर्थ निकालता है। तो विकल्प देखेंगे, सबसे पहला है audio video method, doctor West new method, bilingual method या अप्रोच मेथड, लैंग्वेज गेम्स। तो इसका सही आंसर क्या है, इसका राइट आंसर क्या है? बाइलिंगुअल मेथड या अप्रोच। मैंने अभी जस्ट ऊपर बताया था कि बाइलिंगुअल मेथड आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर डाउन कर लीजिए। इससे पहले अगर आपने हमारी दो मैराथन क्लास देखी होंगी तो उस क्लास से, सबसे पहली क्लास से 25 से 30 नंबर आपके एग्जाम में देखने को मिले। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है या आपको हमारी बात नहीं माननी है तो आप जा करके वीडियो देख सकते हैं। इसके बाद साइंस की क्लास जो मैंने दी है उससे कम से कम 10 से 15 नंबर आपके एग्जाम में है, उसे भी आप देखकर चेक कर सकते हैं कि हाँ उस क्लास से कितने सारे क्वेश्चन आए हैं। तो मैं जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूं वह सब क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हर एक क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What are the two productive skill, skill आई है यहां पर, इसको सही कर लेना। दो प्रोडक्टिव स्किल के नाम आपको बताने हैं। तो पहला विकल्प क्या दिया गया है? लिसनिंग रीडिंग, दूसरा क्या? Speaking writing, listening speaking reading writing. तो इन चारों ऑप्शन में सबसे सटीक आंसर आपको क्या है वो आपको लिखना है। सबसे सटीक आंसर क्या है? स्पीकिंग और राइटिंग। स्पीकिंग राइटिंग को प्रोडक्ट, प्रोडक्टिव स्किल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रोडक्टिव स्किल, स्पीकिंग और राइटिंग को। क्लियर? यही क्लियर, यही आपको लिखना है और कुछ नहीं लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, choose the correct word. Verb आपको करेक्ट, जो करेक्ट वर्ब होगी उसे आप यहां पर लिखेंगे। तो इसकी करेक्ट वर्ब क्या है? Each boy and each girl punished. प्रत्येक बॉय, प्रत्येक लड़का, प्रत्येक गर्ल पनिश्ड, दंडित किया जाएगा। तो इसका पहला ऑप्शन क्या है? इज, दूसरा वाज, वर, आर. तो इसमें दो आपको दिख रहे हैं, ईच बॉय ईच गर्ल। इसकी वजह से ना आपको वर लगाना है ना आपको आर लगाना है। पहली चीज ये। दूसरी चीज आप देखेंगे पनिश्ड, सेकेंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म का यूज है यहां पर, उसके लिए ना आपको इसका यूज करना है ना आर का यूज करना है। दो विकल्प आपके ऐसे ही हट गए।
फिर उसके बाद ईच बॉय ईच गर्ल, इसकी वजह से आपको वाज का प्रयोग करना है कि प्रत्येक लड़का प्रत्येक लड़की पनिश्ड किए जाएंगे, किए गए थे, सॉरी। क्लियर? क्वेश्चन को आप पहले अच्छे से पढ़िए, फिर देखिए उसमें कौन सा विकल्प ऑप्शन आपका कट सकता है। क्लियर? फिर आप उसको चूज करिए। इससे पहले अगर आप अभी तक हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। जितने भी आपके दोस्त हैं, मित्र हैं, सहपाठी हैं, सखा हैं, सहेली हैं, जितने भी हैं उन सभी को जरूर शेयर करिए अगर आप उनका भला चाहते हैं तो। वैसे सभी भला ही चाहते हैं, इसलिए आप जरूर शेयर करिए। शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाएगा। और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर आप लाइक करेंगे तो हमारा एक एक लाइक आपका मोटिवेशन के लिए बनता है, इसीलिए मैं और अच्छा कंटेंट देता हूं जिससे आपके एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपके एग्जाम में देखने को मिले। मेरा यह दावा है कि आपके एग्जाम में हमारे मैराथन क्लास से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, उसमें कोई दो राय है ही नहीं। क्लियर? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। Very short question answer. Very short question answer में सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? वेरी शॉर्ट में जो पूछा जा रहा है उसी का एकदम राइट आंसर लिखना है। ये नहीं कि सर ने बताया कि 25 वर्ड्स में लिखना है तो आप 25 वर्ड्स बनाने में लगे, बिल्कुल नहीं। क्वेश्चन जो पूछ रहा है सेम वही लिखना है। क्लियर? तो पहला क्वेश्चन क्या है? Change the following sentence into direct speech. Direct speech में दे दिया गया है, पहले ही सेंटेंस आपको डायरेक्ट स्पीच में दे दिया गया, इसको आप सॉरी पहले ही इनडायरेक्ट स्पीच में दे दिया गया है, इसको आप डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। डायरेक्ट भी दे सकता है, इनडायरेक्ट भी दे सकता है। क्लियर? आपको दोनों पता होना चाहिए। अगर आपने पहले से डायरेक्ट इनडायरेक्ट अच्छे से पढ़ा होगा तो आप कर लेंगे। क्लियर? तो पहला सेंटेंस क्या दिया गया है? Ashok told Raman that he could speak English. Sentence क्या है? सेंटेंस को गौर करिएगा। Ashok told Raman that he could speak English. तो इसका डायरेक्ट स्पीच कैसे बनेगा? देखिए, टोल्ड जो होता है वह सेड टू को चेंज किया जाता है तब टोल्ड किया जाता है। टोल्ड को आपने देखा होगा सेंटेंस में जो सेड टू दिया होता है उसी को क्या कर दिया जाता है? टोल्ड। क्लियर? तो टोल्ड की जगह पर क्या हो जाएगा? Ashok said to Raman. Clear? फिर जो दैट का यूज होता है, दैट को हटा करके कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का यूज किया जाता है। सभी को पता है कि कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का यूज किया जाता है। अब बात आती है बीच वाले सेंटेंस की, इसको कैसे करेंगे? तो sentence he could speak English, he जो होता है वह फर्स्ट पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज होता है, अशोक के अकॉर्डिंग चेंज होता है, तो यहां आप ही रख सकते हैं।
और आई का भी यूज कर सकते हैं, फर्स्ट पर्सन का यूज भी कर सकते हैं। क्लियर? कुड है तो कुड जो आपको पता है कि कुड जो होगा वो कैन का चेंज होगा, तो उसकी जगह पर आप कैन, और कैन के साथ सभी को पता है क्या लगती है, फर्स्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो आपका सेंटेंस बिल्कुल रेडी हो गया। Ashok said to Raman I can speak English. English हमारी गायब हो गई यहां से, इंग्लिश। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, change the following sentence into passive voice. एक डायरेक्ट इनडायरेक्ट से, एक पैसिव वॉइस से जरूर क्वेश्चन आता है। कोई भी सेंटेंस हो सकता है, मैं ये नहीं कहता यही सेंटेंस आएगा, बट आएगा जरूर। क्लियर? तो आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। क्वेश्चन क्या है, all his friends love at him, all his friends love at him. तो इसका चेंज क्या होगा, सबसे पहले क्या करते हैं, जो पीछे का पार्ट होता है हिम, उसे क्या करेंगे, सब्जेक्ट बनाएंगे। जो ऑब्जेक्टिव होता है उसे आप सब्जेक्ट बनाएंगे। सब्जेक्ट ही का क्या होगा, ओ सॉरी, हिम का सब्जेक्ट क्या होगा, ही, उसे आपने क्या बना दिया, ही। फिर यहां देखेंगे वर्ब, कौन सी वर्ब यूज हुई, तो यहां पर सेकेंड फॉर्म आपको दिखाई दे रहे है, सेकेंड फॉर्म, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहां पर वास का यूज करेंगे। फिर लाफ्ड एट, एट जो बीच में लटका हुआ है उसे इसी के बाद लगा देंगे। फिर आप सभी को पता है पैसिव वॉइस में बाई का यूज होता है। बाई के बाद जो सब्जेक्ट आपका था उसको उठा करके आप क्या बना देंगे, ऑब्जेक्ट बना देंगे, his all friends या ऑल his friends या his all friends. Clear? तो सेंटेंस आपका क्या रेडी हुआ, he was laughed at by his all friends. Clear? Next question क्या है, write one word for following expression. One word substitution से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, इसलिए वन वर्ड आप कौन सा वन वर्ड आ जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। वैसे ज्यादा चांस नहीं रहते हैं, बट उम्मीद है कि आ सकता है। तो पहला वन वर्ड क्या है, one who knows many languages. Easy आएगा, ज्यादा टफ नहीं आएगा। वन हू नोज, जो बहुत सारी लैंग्वेज जानता है, क्या होता है, पॉलीग्लॉट। क्या है, पॉलीग्लॉट। जो प्रीवियस ईयर में आए उन्हें आप देख लीजिएगा, उसी में से आएगा, उससे बाहर का नहीं आएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, change the following sentence into past perfect tense. ये भी क्वेश्चन आता है, टेंसेस से रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा। अब इसको किसमें चेंज करना है, यहां इनटू होगा, उस पर गौर मत करिए, क्वेश्चन पर गौर करिए। You are speaking to someone, इसको आपको पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज करना है। तुरंत आपके माइंड में स्ट्राइक हो जाना चाहिए कि पास्ट परफेक्ट की बात हो रही है तो पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है। इतना आपके माइंड में स्ट्राइक हो जाना चाहिए। अगर आपने टेंसेस सही से पढ़े होंगे, हर एक टेंस को देखकर तुरंत आपके माइंड में स्ट्राइक हो जाना चाहिए किस टेंस में कौन सी फॉर्म लगती है, हेल्पिंग वर्ब क्या लगती है, कौन सी वर्ब लगती है। क्लियर आपके माइंड में तुरंत स्ट्राइक हो जाना चाहिए, तभी आप इसको तुरंत सॉल्व कर पाएंगे। Grammar as a math, math के अकॉर्डिंग जैसे मैथ होती है उसी प्रकार से ग्रामर होती है। जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ही ज्यादा आएगी। क्लियर? अगर आपने प्रैक्टिस करना बंद कर दिया तो आपकी ग्रामर गायब हो जाएगी। तो क्वेश्चन क्या है, you were speaking to someone, तो आपको पास्ट परफेक्ट में चेंज करना है। आपके माइंड में तुरंत आ गया कि हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तुरंत आपने क्या किया, you had spoken to someone, आपका सेंटेंस तैयार। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number 10, transform the following sentence into negative. ये इनटू की जगह इन्फो हो जा रहा है बार बार, पता नहीं क्यों। तो इसको आपको निगेटिव में चेंज करना है। सेंटेंस आपको दिए गए हैं। सेंटेंस पहला क्या है, as soon as the teacher entered the students stood up. जब टीचर, जैसे ही टीचर क्लास में प्रवेश किया, बच्चे सारे क्या हो गए, खड़ा हो गए, खड़े खड़े हो गए, खड़े हो गए सारे बच्चे। He is too old to work hard. तो देखेंगे इनको क्या करना है, सेंटेंस को निगेटिव फॉर्म में चेंज करना है। तो सभी को पता है as soon as no sooner में चेंज होता है। तो no sooner had teacher entered, उसके बाद कॉमा, इन कॉमा की जगह पर then का यूज होता है, then the students stood up. कुछ रूल्स एग्जैक्टली होते हैं, उनमें आप चेंज नहीं कर सकते। एज सून एज का यूज होता है, as soon as, as soon as comma, यहां जो कॉमा होता है कॉमा का यूज then के रूप में हो जाता है। एज सून नो सूनर में चेंज हो जाता है, had like no sooner had teacher entered then the student stood up. फिर he is too old, too old, too जो होता है यह सो that का रूपांतरित होता है, उसी को चेंज किया जाता है। अगर टू है तो आपको तुरंत समझ जाना चाहिए यहां पर सो का यूज होगा। तो he is so old that they can not work hard. कुछ सेंटेंस होते हैं जिनको आप माइंड में बिल्कुल रखिए, पूछने के ज्यादा चांस रहते हैं। Too old to work hard, तो इसका चेंज होगा, आपको तुरंत पता होगा, यहां पर सो लगेगा, दैट का यूज होगा, उसके बाद दे के बाद can not work hard. Clear? He is too old that they can not work hard. वह अब इतना बूढ़ा है कि काम नहीं कर सकता है, मेहनत वर्क हार्ड नहीं कर सकता है। यहां पर इसका निगेटिव बन गया। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Change the following sentence by changing the degree of adjective की डिग्री को चेंज करना है। तीन प्रकार की डिग्री होती है, सुपरलेटिव, कंपैरेटिव और पॉजिटिव। तो पहला सेंटेंस क्या है? Gandhi ji was the greatest leader of India. ये द ग्रेटेस्ट लीडर ये सुपरलेटिव डिग्री में दिया गया है। किसमें दिया गया है? सुपरलेटिव डिग्री में। इसे आपको कंपैरेटिव डिग्री में चेंज करना है। दूसरा सेंटेंस क्या दिया गया है? Very few games are so popular as cricket in the world. As so as, ये आपका किसमें है? पॉजिटिव में। इसको चेंज किसमें करना है? सुपरलेटिव डिग्री में। तो चलिए देखते हैं सुपरलेटिव डिग्री और कंपैरेटिव डिग्री को कैसे चेंज करेंगे। तो सेंटेंस आपका क्या तैयार हुआ? कंपैरेटिव डिग्री में क्या होता है? Then का यूज होता है। तो Gandhi ji was greater than any other leader of India. Clear. दूसरा सेंटेंस क्या है? Cricket is one of the most, अभी जस्ट गांधी जी का जो आपने सेंटेंस देखा उसमें देखिए one of the most greatest था, तो one of the most greatest ये जो होता है सुपरलेटिव का एग्जाम्पल होता है। तो cricket is the one of the most popular game in the world. Clear, समझ में आया? वीडियो को लाइक करते रहिएगा। क्लियर। चलिए शॉर्ट क्वेश्चन में पहुंचते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है? पहले का मतलब ट्वेल्व नंबर। क्लियर। डिफाइन करना है एडजेक्टिव विद एग्जाम्पल। देखिए हर एक एग्जाम में आपके चाहे नाउन आए, प्रोनाउन आए, एडजेक्टिव आए, एडवर्ब आए, आठ पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं, उनमें से कोई भी एक पार्ट ऑफ स्पीच जरूर आएगा आपके। वैसे तो नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव तक ही चांस रहते हैं, वर्ब भी आ सकती है, ऐसा नहीं कि नहीं आ सकती, बट तीन चार, तीन से चार चांस रहते हैं। क्लियर। तो एडजेक्टिव की डिफिनेशन देखेंगे। एडजेक्टिव मीन्स होता है विशेषण। Any word which describe the quality and quantity of a noun और प्रोनाउन is called adjective. बहुत ही इजी डिफिनेशन दी है मैंने। कोई भी वर्ड है जो डिस्क्राइब करता है क्वालिटी और क्वांटिटी किसकी, नाउन और प्रोनाउन की, क्या कहलाता है? एडजेक्टिव कहलाता है। ऐसा वर्ड जो डिस्क्राइब करता है किसकी, क्वालिटी क्वांटिटी, बट किसकी, नाउन और प्रोनाउन की। जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी और क्वांटिटी को डिस्क्राइब करता है वही क्या कहलाता है? विशेषण कहलाता है। He is a beautiful, she is a beautiful girl, वह एक सुंदर लड़की। तो लड़की की विशेषता बता रहा है, लड़की क्या है? नाउन है, उसकी विशेषता क्या कह रहा है कि लड़की जो है सुंदर है, लड़की ही सुंदर, लड़के हैंडसम होते हैं। क्लियर। तो ब्यूटीफुल, हैंडसम, क्लीवर, स्वीट, ये सारे इसके एग्जाम्पल हुए। अगर आप एग्जाम्पल लिखना चाहते हैं तो इस तरीके से भी लिखते हैं, she is a beautiful girl, he is a handsome boy, इस तरीके से भी एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, उसमें कोई नहीं है। क्लियर। फिर अंडरलाइन आपको करना पड़ेगा जो एग्जाम्पल आप देंगे उसमें से एडजेक्टिव।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Write the main characteristic of doctor West new method. आपको मेन मेन कैरेक्टर लिखने हैं डॉक्टर वेस्ट न्यू मेथड के, ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो डॉक्टर वेस्ट मेथड बहुत ही इजी तरीके से मैंने दिया है, कुछ नहीं आपको, अगर आपने पहले से नहीं याद किया तो तुरंत याद हो जाएगा, उसकी गारंटी मेरी। क्लियर? तो किसने दिया था? Michael P West, M P West, इस तरीके से याद रखिए। फोकस इन्होंने किस पर किया? Reading habit develop. Reading habit, पढ़ने की क्षमता को डेवलप करने के लिए इन्होंने इस पर ज़्यादा फोकस दिया कि बच्चे जो हैं रीडिंग हैबिट अपने अंदर डेवलप करें। तो याद रहेगा कि इन्होंने फोकस किस पर किया? रीडिंग हैबिट डेवलप पर। अब इनके कुछ इंस्ट्रक्शन थे, इन्होंने कहा सेल्फ एजुकेशन होना चाहिए, रीडिंग एबिलिटी इन्होंने बताई ओरल और साइलेंट होनी चाहिए। जो रीडिंग की आप रीडिंग करते हैं चिल्ला चिल्ला कर नहीं पढ़ना होता है, उसको साइलेंट एकदम मौन तरीके से ओरल भाषा में पढ़ना है। क्लियर? फिर इन्होंने क्या बताया? English promotes international relations and brotherhood. जो इंग्लिश है वह प्रमोट करती है इंटरनेशनल रिलेशन और ब्रदरहुड, भाईचारा, and a medium of communication in large और विजन, और कम्युनिकेशन का मीडियम जनरेट करती है, वह प्रमोट करती है अंतर्राष्ट्रीय रिलेशंस और भाईचारा में कम्युनिकेशन स्किल के लिए। Clear? Reading is the shortest road of learning. Reading जो है, पढ़ने की जो क्षमता होती है, बच्चा पढ़ता है, वह एक छोटा सा रोड मैप होता है याद करने का। क्लियर? अब इन्होंने मेरिट्स क्या दिए, दो चार मेरिट्स भी आप लिख देंगे क्योंकि ये आपको 75 वर्ड्स में लिखने हैं, उसमें आप कमी नहीं करना है। क्लियर? इट प्रमोट रीडिंग, देखिए ऊपर जो मैंने बताया वही आप यहाँ पर अपने मन से बनाकर लिख सकते हैं। इट प्रमोट रीडिंग्स, क्लियर, पहला पॉइंट। डेवलप रीडिंग हैबिट्स, देखिए फोकस इन्होंने जिस पर किया था वो आपका एक पॉइंट तैयार हो गया, develop reading habits. Clear? No teacher required, teacher की कोई रिक्वायर्ड नहीं इन्होंने बताया। Enhance vocabulary, students not overloaded with grammar rules, student के ऊपर लोड नहीं रखना चाहिए ग्रामर रूल्स का, बहुत ईजी है। Develop taste in literature, literature का भी टेस्ट उन्हें डेवलप करना चाहिए। लिटरेचर जो आप लिटरेचर हिंदी पढ़ते हैं उसका भी उसके अंदर टेस्ट डालना चाहिए बच्चों में। क्लियर? तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। डॉक्टर वेस्ट मेथड जो है बहुत ईजी तरीके से मैंने बताया है, इसमें से आप 75 वर्ड्स लिख दीजिएगा। क्लियर? हेडिंग बहुत अच्छी तरीके से डालिए, एकदम ब्लैक पेन से, ब्लैक स्केच से, जिससे एग्जामिनर कॉपी देखे, पढ़े नहीं, डायरेक्ट नंबर दे आपको, ऐसा आप लिख कर आइए। क्लियर?
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, write a letter your friend inviting him to attend your sister marriage. ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा जरूर, कोई भी आएगा एक लेटर। तो लेटर देखते हैं। तो सबसे पहले इधर आपको अपना एड्रेस लिखना है, एल पी जीरो आठ सौ बत्तीस लखपेड़ा बाग बाराबंकी यूपी, ये हमारे घर का पता है, आ सकते हैं आप। Clear. Dear Vivek, I am glad to inform you that my sister marriage is going to be held on 10 January 2023। मुझे यह बताकर खुशी हो रही कि मेरी सिस्टर की मैरिज 10 जनवरी 2023 में तय हो गई है। I request you to attend the wedding ceremony. आप मुझे, मैं यह रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वेडिंग सेरेमनी में अटेंड करें, वहां पर आएं। It will ready to be great fun. पहले से ही फन तैयार है, मतलब मौज मस्ती पहले से ही तैयार है बिल्कुल। The function will held at hotel royal, royal hotel में फंक्शन किया गया है। Please come to come a day और टू। दोस्त जो होते हैं उनको 3-4 दिन पहले ही बुला लेना चाहिए, क्योंकि काम करने के लिए कोई होना चाहिए ना, इसीलिए ए डे और टू, 2-3 दिन पहले आप फंक्शन के होने से पहले आ जाइएगा। I hope you will attend, मुझे आशा है, उम्मीद है कि आप हमारे फंक्शन में जरूर आएंगे। दोस्त को पहले ही बुला लेना चाहिए, याद रखना ये चीज़। तो बहुत ही इजी लैंग्वेज में लिखा है, आपको आसानी से याद हो जाएगा। क्लियर। यहाँ पर डेट डाल दीजिएगा जब आप लेटर देंगे, यहाँ पर अपने फ्रेंड का नाम लिख दीजिएगा, your friend, अपना जो भी है, मेरा तो नाम है रोमेश, तो यहाँ आप नाम लिख दीजिएगा, या एक्स वाई जेड ही अपने एग्जाम में लिख दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, complete the spelling of the following. ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि स्पेलिंग को कंप्लीट करिए, ये फिल करना रहेगा यहाँ पर। पहली क्या है, कंपार्टमेंट, और दूसरी है ट्रेवल्ड। बहुत ईजी है, कंपार्टमेंट और ट्रेवल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the use of audio video visual, sorry audio visual aids, give some example audio visual aids. Use बताइए आप ऑडियो विजुअल एड्स के और उसके कुछ उदाहरण दीजिए। तो देखते हैं use of audio visual aids के। Visual aids are also called instructional materials. इससे क्या कहते हैं, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स भी कहते हैं, शिक्षण सामग्री। क्लियर। ऑडियो लिटरली मीन्स, इसका लिटरली इसका मीन्स क्या होता है, हियरिंग, सभी को पता है। एंड विजुअल मीन्स क्या होता है, that which is found by seeing, जिसे आप देख सकते हैं, जो फाउंड है, पाया जा रहा है। So all such aids which endeavour to make the knowledge clear to us through our sense are called audio visual aids. सुनिए, बहुत ही सिंपल लिखी गई है, आपको एक बार रीडिंग करना है, आपके माइंड में तुरंत छप जाएगी। Visual aids, audio visual aids are also called instructional materials. Audio literally means hearing and visual means that which is found by seeing. So इस प्रकार all such aids which endure to make the knowledge clear to us through our sense are called audio visual aids. Clear? अब एग्जाम्पल की बात करते हैं। ब्लैक बोर्ड हुआ, रेडियो हुआ, कंप्यूटर हुआ, एलईडी प्रोजेक्टर हुआ, फिल्म प्रोजेक्टर हुआ, ये सारे क्या हैं, इसके एग्जाम्पल हैं। हो गया सिंपल सा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Write four sentence on any one of the following topics. कोई एक टॉपिक पर आपको केवल चार सेंटेंस लिखनी है। पहला टॉपिक क्या दिया गया, पॉल्यूशन, और दूसरा द वैल्यू ऑफ हेल्थ। आप आसानी से बनाकर लिख सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है आपके लिए। तो चार पॉइंट मैंने लिखे हैं। Pollution is the one of the greatest problem of modern time. इस समय सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्या कर रहा है, pollution. The worst of all pollution is the air pollution. सबसे ज्यादा पॉल्यूशन कौन सा है, एयर पॉल्यूशन है। इट इज वेरियस काइंड, बहुत सारे प्रकार के होते हैं, air pollution, water pollution, sound pollution. और लास्ट क्या है, इंक्रीजिंग नंबर्स ऑफ व्हीकल। जितनी ज़्यादा जनसंख्या बढ़ रही है उसी के अकॉर्डिंग गाड़ियां बढ़ रही हैं। हर एक घर में बारह साल का बच्चा हुआ तुरंत बाइक चलाओ बेटा। हर एक घर में तीन से चार, मेरे घर में चार पांच बाइकें हैं, तो मैं आपको क्या बताऊं, मतलब हर बाइकों की कमी नहीं, बढ़ रही बाइकें, चार पहिया, सारी गाड़ियों की इंक्रीजिंग ही नंबर क्या कहता है, मेन केस होता है एयर पोल्यूशन का। सबसे ज्यादा मेन केस क्या है, increasing number of vehicles. Clear. Next question क्या है, fill in the blanks by selecting appropriate, appropriate article from the brackets. जो उचित लग रहा उसे आप फिल करिए, जो उचित नहीं लग रहा उसे कतई मत फिल, फिल करिएगा। पहला क्या है, I saw dash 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 cat yesterday. मैंने कैट देखी, तो कैट के साथ क्या लगता है, ए, अ जिसे कहते हैं। और दूसरा क्या, आई हैव ऑरेंज, मेरे पास एक क्या है, ऑरेंज है, तो इसके साथ एन का यूज होगा। ए ई आई ओ यू, ये आपके आर्टिकल्स होते हैं। आर्टिकल्स इनके साथ एन का यूज होता है, बाकी सबके साथ ए का यूज होता है। याद रखिएगा ए ई आई ओ यू, ये पांच जो होते हैं, five types of article, A E I O U, vowels.
ये पांचों के साथ ए ई आई ओ यू ये आपके वावेल्स होते हैं। जो वावेल्स होते हैं इनके साथ क्या यूज होता है, एन का यूज होता है, बाकी सब के साथ ए का प्रयोग किया जाता है। क्लियर। आर्टिकल आपके तीन होते हैं, सॉरी जो मैंने बताया, ए एन द, ये आर्टिकल आपके दिए गए हैं, उसमें से जो आर्टिकल होते हैं उसमें से ए ई आई ओ यू ये पांच आप याद रखिएगा, इनमें से इनके साथ ही एन का यूज़ होगा, बाकी आप तुरंत आंख बंद करके ए का प्रयोग कर लीजिएगा। यूनिवर्सिटी है, यू यूनिवर्सिटी, उच्चारण भी आप देख लीजिएगा, उस अकॉर्डिंग करिएगा। क्लियर, आपने पहले ही पढ़ा होगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करना और क्या करना है, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि पिछली जितनी भी मैराथन क्लास मैंने दी है उनसे हर एक क्लास से 50 नंबर की क्लास थी, उसमें से 20 से 25 नंबर का पूरा पूरा पेपर क्लास से आया है। साइंस की क्लास है 25 नंबर की, 10 से 15 नंबर, 12 नंबर पासिंग होती है, इससे ज़्यादा नंबर मैंने बता दिए हैं। अगर आपने वो क्लास देखी तो आप 100% पास हो जाएंगे। अगर क्लास देखकर आपने एग्जाम दिया है तो आप 100% पास हो जाएंगे, उसे कोई नहीं रोक सकता। और मैं इसकी भी गारंटी लेता हूं, इंग्लिश जो आपको बहुत ही टफ लगती है, इससे आप 10 से 15 नंबर आपको जरूर देखने को मिलेंगे, 100% गारंटी लेता हूं। बैक इस बार किसी की नहीं आएगी, जो जो बंदा यह वीडियो देखेगा। वीडियो को लाइक करना और क्या करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, जितने आपके दोस्त सहपाठी सखा हैं सभी को शेयर करिए, सभी लोग पास हो, पास हो जाइए, कोई किसी का बुरा मत चाहो, सभी को, सभी का भला सोचो, सभी को शेयर करो, लाइक करो। ठीक, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।